तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल CAREER POINT और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
हेलो फ्रेंड्स, CAREER POINT में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल आज आपके लिए लेकर आया हूँ current affairs का लेक्चर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं 19 जून के current affairs. तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। तो आज हम सबसे पहले पढ़ने वाले हैं नेशनल अफेयर। नेशनल अफेयर में ईपीएफओ यानी कि एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, उसने एक पेरोल डाटा निकाला है। उसमें कहा गया कि जो फॉर्मल जॉब्स हैं, जो कि पिछले साल 2018-19 के जो कार्यकाल था उसमें इकसठ पॉइंट बारह लाख थी, तो वो अब बढ़कर हो गई हैं अठहत्तर पॉइंट अठावन लाख। तो एक तरह से अट्ठाईस पॉइंट छः प्रतिशत का जो इंक्रीज देखा गया है वो उन्होंने ये अनाउंसमेंट किया है फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट में। फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होगा कि जो औपचारिक रोजगार है, यानी कि दो तरह के जो होते हैं एम्प्लॉयमेंट, फॉर्मल और इनफॉर्मल। तो ये फॉर्मल के बारे में डाटा दिया गया है। तो उन्होंने मेन रीज़न की जैसे कि अगर ज़्यादा जॉब बढ़ी है क्योंकि उनके पास ज़्यादा जो डाटा है वो तब आएगा जब ज़्यादा लोग उसके ईपीएफओ में, पीएफ में जो प्रोविडेंट फंड है, डिपॉजिट है, उसमें ज़्यादा पैसा जमा करवाएँगे। तो अभी उन्होंने कहा है कि जो काफ़ी कम लोगों ने पैसा निकाला है, ज़्यादा लोगों ने वहाँ पे डिपॉजिट कराया है। इसके कारण क्या रहा है? इसका कारण रहा है कि जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ वगैरह है, रिफॉर्म्स वगैरह है, जो उन्होंने गवर्नमेंट ने काम किए हैं, जैसे कि एक जीएसटी हो इम्प्लीमेंट करना हो गया, या फिर जो फिक्स्ड इनकम कॉन्ट्रैक्ट है उनको अलाउ करना हो गया, या फिर बेटर रिटर्न्स जो पीएफ के रिटर्न है पीएफ के ऊपर वो ज़्यादा रिटर्न देना है, ये इन्हीं सब की वजह से क्या है जो ज़्यादा अमाउंट आई है जो ईपीएफओ के पास, तो उनके प्रोविडेंट फंड में। तो ईपीएफओ की फुल फॉर्म होगी एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, और जो सेंट्रल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर यानी कि एक तरह से जो इनका हेड है वो है Sunil Barthal, Barthwal. Next international affair. Inter, international affair क्या है कि इंडिया को इलेक्ट कर लिया गया है एट्थ टर्म लगा, मतलब एट्थ टर्म, एट, आठवीं बार इलेक्ट किया गया है as a non permanent member of UN security council. तो ये 2021-22 के जो कार्यकाल है, साल है, उसके लिए क्या किया गया है, ये अपना जो इन्हें इलेक्ट किया गया है। तो इनको इंडिया को अनअपोज्ड इलेक्ट किया गया था आठवीं टर्म के लिए। तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का फुल फॉर्म है, यूएनएससी की फुल फॉर्म है UN United Nation Security Council. तो ये दो साल के लिए जो कार्यकाल होता है, जो नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं, तो ये 2021 से लेकर के जनवरी 2021 से लेकर के जो यानी कि एक तरह से दिसंबर 2022 तक का ये कार्यकाल रहेगा, जो इंडिया का, जो इंडिया के मेंबर होंगे, जो एक तरह से नॉन परमानेंट मेंबर की तरह जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें इलेक्टेड हुए हैं। तो इसमें एक सौ चौरासी वोट्स मिले थे इंडिया को 193 वोट्स में से, जो जनरल असेंबली के 193 वोट्स हैं उसमें से एक सौ चौरासी मिले थे इंडिया को, और इंडिया के खिलाफ कोई और नहीं खड़ा था। India was the only candidate for the lone seat from Asia Pacific category. तो कुछ कैटेगरीज डिवाइड कर रखी हैं कि भी एशिया पैसिफिक से आएँगे, या यूनाइटेड स्टेट्स जो एरिया है पैसिफिक का उससे आएँगे, या फिर जो रसिया वाला एरिया है, चाइना, साउथ चाइना सी वाला, उस साइड से आएँगे। तो इस तरह से क्या है एरिया डिवाइड कर रखे हैं।
तो ये जो एशिया पैसिफिक कैटेगरी है उसमें इंडिया आता है। तो इंडिया में जैसे इंडिया, पाकिस्तान जो आसपास के देश हैं वो सारे एशिया पैसिफिक कैटेगरी में आते हैं। तो उसमें से इंडिया को एक, इंडिया अकेला ही खड़ा था और उसको एक सौ चौरासी वोट मिल गए एक सौ तिरानवे में से, और वो क्या हो गया, दो साल के लिए उनको इलेक्टेड कर लिया गया था इंडिया को। तो इंडिया ने पहले कब कब इलेक्ट हो चुके हैं नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पर? 1950 से 51, 1967 से 68, 1972 से 73, 77 से 78, 84 से 85, 91 से 92 और मोस्ट रिसेंटली कब हुए थे 2011-12 में जो इलेक्ट हुआ था India as a non permanent member. तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में जान लेते हैं। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स और प्रेसिडेंसी यानी कि एक तरह से प्रेजेंट प्रेसिडेंसी कौन है, it is the held by each of the members in turn for one month. For June 2020 it is held by France. तो प्रेसिडेंसी का मतलब क्या होगा कि जैसे आपको पता है जो पांच परमानेंट मेंबर है तो वो क्या करते हैं, हर एक एक महीने के लिए प्रेसिडेंसी अपनी हेल्ड करते हैं, एक एक महीने के लिए। जैसे एक देश एक बार प्रेसिडेंट प्रेसिडेंसी हासिल करता है, उसके बाद उसके बाद नेक्स्ट ये सीरीज में चलता रहता है। तो जून 2020 के लिए अभी फ्रांस का जो है प्रेसिडेंसी है वो है वहाँ पे। नेक्स्ट जो banking फाइनेंस से रिलेटेड आरबीआई ने प्रपोज किया कि नए रूल होने चाहिए हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए, तो इंक्रीज करना चाहिए उनको नेट जो उनका वो फंड है जो वो इंक्रीज करना चाहिए उनको कितना, दो बीस करोड़ तक रुपए तक का जो अपना जो मिनिमम है वो कम से कम करना चाहिए उनको। तो ये सत्रह जून को आरबीआई ने गाइडलाइंस जारी की है। एक रेगुलेटर है जो कि banking सेक्टर में आरबीआई आपको पता है जो हमारा जो देश का रेगुलेटर बैंक है पूरे देश में, तो उसने हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के लिए क्या किया है, कुछ चेंजेस प्रिस्क्राइब किए हैं कि भाई आपको ये ये चेंजेस आपको अपने जो अकाउंट्स वगैरह हैं उनमें एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए और जो लिक्विडिटी या डबल फाइनेंसिंग के जो कंसर्न्स आ रहे थे, जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको सोल्व करने के लिए ये जो नई नीति बनाई गई है आरबीआई के द्वारा। तो इसमें क्या क्या है कि जो नॉन डिपॉजिट है taking H F Cs, H F Cs का मतलब क्या होगा कि हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, तो उनका जो नॉन डिपॉजिट्स हैं with asset size of rupees पाँच सौ करोड़ एंड अबव, तो जिसको पाँच सौ साइज पाँच सौ से जिसका पाँच सौ करोड़ से ज़्यादा ऊपर अमाउंट है, and all deposit taking H F Cs irrespective of asset size, और जिसका मतलब एसेट साइज के, के साथ कोई संबंध नहीं है, ये डिपॉजिट और दूसरे डिपॉजिट हो गए वो नॉन डिपॉजिट हैं। तो डिपॉजिट और नॉन नॉन डिपॉजिट में तो कंडीशन लगा दी पाँच सौ करोड़ एंड अबव, और जो डिपॉजिट है उसमें कोई कंडीशन नहीं है, कोई एसेट साइज का इरिस्पेक्टिव ऑफ एसेट साइज का मतलब है कि सभी एक बराबर हैं, कोई किसी के ऊपर अलग रूल्स वगैरह नहीं लगेंगे। Will be treated as systematically important H F Cs. तो जो डिपॉजिट टेकिंग एच एफ सीज हैं उनको तो उनको तो सारी लेके दी गई हैं। जो systematically important H F Cs का मतलब हो गया कि वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, उनके पास काफ़ी क्या है जो देश की अर्थव्यवस्था है उनके ऊपर भी टिकी हुई है।
और जो non deposit taking H F C है उसमें कौन कौन लिया गया है, जो जिसका साइज एसेट साइज 500 करोड़ से अबव है। एंड थर्ड क्या है कि housing loans must account for at least 50% of H F Cs asset of asset. तो जो एच एफ सीज हैं हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज, उनका जो 50% से ज़्यादा है, कम से कम 50% उनका हाउसिंग लोन होना चाहिए, which is at least 75% sure towards individual housing loans. तो जो आ, मतलब उन्होंने कह दिया कि जो उनके टोटल एसेट्स हैं एच एफ सीज के, हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के, उनके जो एसेट्स है उसका कम से कम मिनिमम 50% क्या होना चाहिए, हाउसिंग लोन्स होने चाहिए। और उन हाउसिंग लोन्स में भी 75% किसका होना चाहिए, जो इंडिविजुअल हाउसिंग लोन है भाई इंडिविजुअल को दिए गए हैं, तो उसमें क्या होना चाहिए, 75% इसका हिस्सा वो होना चाहिए। HFCs which do not fulfill the criteria will be treated as, uh, N B F Cs investment and credit companies. तो उनको क्या माना जाएगा, एन बी एफ सी यानी कि non non banking finance companies, investment and credit companies. तो इन N B F C I C C के तौर पर उनको फिर मतलब ट्रीट किया जाएगा जो ये कंडीशन को फुलफिल नहीं करेंगे। तो आर बी आई के बारे में जान लेते हैं। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। फॉर्मेशन हुई थी 1 अप्रैल 1935 को हिल्टन यंग कमीशन के रिकमेंडेशन पर। और गवर्नर हैं अभी करंटली शक्तिकांता दास, और जो डिप्टी गवर्नर हैं उसके हैं बी पी कानूनगो, महेश कुमार जैन, माइकल पात्रा, और एक सीट अभी क्या है खाली है। नेक्स्ट न्यूज है सेबी से रिलेटेड। सेबी का फुल फॉर्म क्या है कि securities and exchange board of India है। तो इसने क्या किया कि अपना एक्ट है जो SEBI act, SEBI regulation act 2011, उसमें कुछ चेंजेस किए हैं ताकि जो प्रमोटर शेयर होल्डिंग है, प्रमोटर क्या होता है कि जैसे आपको कोई स्टार्टअप वगैरह आपने स्टार्ट किया है तो उसमें कोई पैसा लगाता है तो कोई उसको प्रमोट करता है तो उसको क्या कहते हैं, प्रमोटर कहते हैं एक तरह से। तो उसको जो उनकी जो शेयर होल्डिंग है उनको बढ़ाया जा सके तो उसके लिए कुछ अमेंडमेंट वो लेकर आई है रेगुलेशंस में, अपने जो सेबी रेगुलेशन एक्ट 2011 है उसमें। तो after exercising the power conferred under section 30 of the SEBI act 1992, तो जो सेबी है वो 1992 में एक तरह से बन के आई थी। तो उसका जो सेबी एक्ट 1992 है उसमें एक आर्टिकल जो सेक्शन 30 है उसमें दिया गया है कि वो मतलब अपनी कुछ अमेंडमेंट अपने ऊपर कर सकते हैं अपने अकाउंट में, अपने जो एक तरह से जो रेगुलेशन एक्ट है उसमें। तो इसमें जो 15 ऑफ 1992, तो इसमें 92 में क्या आया था, सेबी एक्ट आया था। The board of SEBI has amended the regulation 3, तो इन्होंने क्या कर लिया है, जो उसका 30 था, सेक्शन 30 ऑफ एक्ट, एक्ट ऑफ 1992, उसमें अपना चेंजेस करके जो थर्ड रेगुलेशन है उसको अमेंड कर लिया है। In sub regulation 2 of SEBI act, in regulation जो सब रेगुलेशन है 2, उसमें रेगुलेशन 3 का जो सब रेगुलेशन है 2, रेगुलेशन 2, उसमें जो securities and exchange board of India है, सेबी है, उसने जो substantial acquisition of shares and take overs regulation है, यानी कि एक तरह से एस ए एस टी जो रेगुलेशन एक्ट है 2011, यानी कि जो सेबी एक्ट है वो तो था 1992, लेकिन जो सेबी S S T test है, जो एक्ट है वो है नाइन टू थाउजेंड इलेवन का, तो उसमें अपने चेंजेस वगैरह किए हैं। जो रेगुलेशन थ्री है, इन रेगुलेशन रेगुलेशन थ्री में जो रेगुलेशन टू है उसमें क्या किया है जो इन्होंने चेंज किया ताकि जो एक्विजिशन है लिमिट है उसको बढ़ाया जा सके। जो प्रमोटर्स हैं उनकी एक लिस्टेड कंपनी में, कोई भी लिस्टेड कंपनी है उसमें उनकी जो एक्विजिशन पावर है, एक्विजिशन लिमिट है उसको बढ़ाया जा सके। तो amendment allows the promoters owning 25% or more of the shares or voting rights in company to increase his share holding by up to 10% in a year in comparison to earlier 5%। तो मतलब जिसके जो प्रमोटर किसको माना जाता है यहाँ पे कि जिसकी 25% से ज़्यादा जो शेयर होल्डिंग है किसी भी कंपनी में, किसी भी जो कंपनी है वहाँ पे 25% से अगर उसकी हिस्सेदारी ज़्यादा है तो वो क्या हो जाएगा, एक तरह से प्रमोटर हो जाएगा। और अभी पिछले साल अभी तक क्या थी उसकी लिमिट की थी कि भी हर साल वो पाँच परसेंट अपनी जो शेयर होल्डिंग कैपेसिटी है, यानी अपने जो शेयर है वोटिंग राइट्स हैं वो हर साल पाँच परसेंट तक, मैक्सिमम पाँच परसेंट तक बढ़ा सकता है। उसको अभी बढ़ा करके क्या कर दिया गया है कि अब वो हर साल दस परसेंट तक का भी क्या कर सकता है, अपनी जो हिस्सेदारी है वो बढ़ा सकता है। सेबी के एस्टेब्लिशमेंट हुआ था नाइनटीन नाइन्टी टू में, अभी चेयरमैन से चल रहे हैं अजय त्यागी और हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है आईसीआईसीआई होम फाइनेंस ने लॉन्च किया है Saral affordable housing loan scheme. तो ये सरल स्कीम लॉन्च किया है जिसका जो क्या है कि एक तरह से अफोर्डेबल हाउसिंग लोन स्कीम है। तो जो आईसीआईसीआई होम फाइनेंस कंपनी है सरल जो लॉन्च की है उन्होंने, वो फाइनेंस करेगी होम्स को अर्बन एंड रूरल एरियाज़ में एक अफोर्डेबल, ताकि उनको क्या मिल सके, एक अपना होम मिल सके, घर मिल सके। तो बेनिफिशरीज में कौन कौन आएगा, वुमेन आएंगी, लोअर और मिडल इनकम के कस्टमर्स आएंगे एंड इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के जो लोग हैं वो आएंगे। तो मेनली ये ये तीन चार जो कैटेगरीज हैं उनको टारगेट किया जाएगा with a maximum household income of up to छः लाख पर एनम। तो ऐसे लोगों को ज़्यादातर टारगेट किया जाएगा जिसकी इनकम छः लाख पर एनम, छः लाख पर एनम से क्या है, कम है। तो नेक्स्ट है क्या, loan requires compulsory ownership of a women in the country's rural area from three lakh to six lakh. तो इसमें क्या है कि जो वुमेन की जो वो है ओनरशिप है वो कंपलसरी कर दी गई है कि भी अगर मान लो आपको ये लोन लेना है किसी भी को तो उसमें कम से कम वुमेन की हिस्सेदारी तीन से छः लाख के बीच में होनी चाहिए और रूरल एरियाज में इन्होंने कहा है। तो देश के ग्रामीण क्षेत्रों में तीन लाख से छः लाख रुपए तक की महिला की हिस्सेदारी अनिवार्य है, या जो स्वामित्व है उनका वो अनिवार्य है। तो आईसीआईसीआई हाउसिंग फाइनेंस कंपनी के बारे में जान लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में और चेयरमैन कौन है इसके, अनूप बागची हैं। मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ कौन है इसके, अनिरुद्ध कमानी है। नेक्स्ट है कर्नाटका बैंक से रिलेटेड, उन्होंने लॉन्च किया है health insurance policy to cover COVID nineteen in partnership with Universal Sompo General Insurance Company. तो जो कर्नाटक बैंक कर्नाटका बैंक है उसने किसके साथ पार्टनरशिप की है, जो Universal Sompo General Insurance Company है उसके साथ पार्टनरशिप करके एक हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेकर आए हैं। तो जो नाइन्टी कोविड नाइन्टीन चल रहा है अभी, उसकी पेंडेमिक चल रही है, उसके टाइम पे क्या करेगी, जो इंडिविजुअल है जिसको कोविड नाइन्टीन से जो संक्रमित हैं उनको क्या उसके हेल्थ एक्सपेंसेस हैं उनको उनको कम किया जा सके और उनके एक तरह से इंश्योरेंस प्रोवाइड कर दिया जाएगा, हेल्थ इंश्योरेंस। तो नेक्स्ट क्या है कि इसमें क्या कह रहा है कि जो हेल्थ कवर है can be availed at nominal premium current price with without taking in inflation और अदर इन्फ्लेशन फैक्टर्स इन अकाउंट। तो अभी क्या जो करंट प्राइस अभी इन्होंने जो लॉन्च किया है उसके साथ साथ, तो उसमें कहा है कि इन्होंने थ्री नाइन्टी नाइन का एक क्या होगा कि सिंपल जो नॉमिनल अमाउंट है बिल्कुल ही कम अमाउंट रखी जाएगी कि बिल्कुल ही सभी करों को मिला करके, मतलब टैक्स वगैरह जो भी हैं उन सबको मिला करके टोटल अमाउंट रखी गई है थ्री नाइन्टी नाइन। तो हेल्थ कवर सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन में आपको जो कर्नाटका बैंक है उसके साथ मिलकर के क्या है जो यूनिवर्सल उसने सोम्पो जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने लॉन्च किया है। तो इसमें क्या होगा कि सिर्फ आप चार सौ रुपये से भी कम में क्या हो सकेंगे, आप जो इंश्योरेंस है वो करवा सकेंगे। कर्नाटका बैंक का हेडक्वार्टर है मंगलुरु, मैंगलोर भी कहते हैं इसको कर्नाटका में। मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ हैं इसके कौन, महाबलेश्वर, महाबलेश्वर एम एस। तो ये हैं इसके जो एम डी एंड सीईओ हैं। Universal Sompo general insurance company के बारे में जान लेते हैं, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एम डी सीईओ हैं शरद माथुर। नेक्स्ट है Tata A I life I A I A life insurance के जो पार्टनर है उन्होंने किया है, किसके साथ पार्टनरशिप की है, with East consultancy services to offer Aadhaar based जो paperless offline K Y C E K Y C है उसको करने के लिए, जो मतलब पेपरलेस ई के वाई सी करने के लिए इन्होंने जो Tata A I life insurance है उन्होंने पार्टनरशिप की है ईस्ट कंसल्टेंसी सर्विसेज के लिए। तो ये आधार बेस्ड जो क्या होगा ई के वाई सी सर्विस होगी। तो इन्होंने कर ली है जो मतलब पार्टनरशिप कर लिया है इसको। ई के वाई सी, ई के वाई सी की फुल फॉर्म क्या होती है, ई का मतलब तो ई हो गया सीधा, ई का मतलब हो गया एक तरह से ऑनलाइन, और जो के वाई सी हो गया वो हो गया नो योर कस्टमर. तो इसमें क्या कह रहा है कि जो this offer is in line with the measure to combat nineteen pandemic, तो इसको लड़ने, कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए क्या है कदम उठाया गया है। तो ई के वाई सी सर्विस क्या होगा, will offer uninterrupted uninterrupted services to customer during the online application process for the company's life insurance solution. तो अब क्या था कि अभी तक क्या था कि जो कस्टमर है उनको ऑफलाइन फॉर्म वगैरह फिल करके जो इंश्योरेंस वगैरह जिनको लेना होता था सॉल्यूशन इंश्योरेंस के, तो वो ऑफलाइन लेने पड़ते थे। अभी क्या हो जाएगा, ये सब ऑनलाइन एप्लीकेशन के थ्रू ये सिंपल हो जाएगा और उनको कस्टमर्स को कहीं बाहर भी नहीं जाना पड़ेगा, तो कोविड नाइन्टीन से भी वो बचे रहेंगे। तो टाटा आई लाइफ इंश्योरेंस के बारे में जान लेते हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, इसके एम डी सी ओ हैं ऋषि श्रीवास्तव और चेयरमैन है सौरभ अग्रवाल। तो नेक्स्ट है बैंक ऑफ बड़ौदा से related B O B to fully digitalise lending operations. तो इन्होंने कह दिया कि जो बैंक ऑफ बड़ौदा है वो क्या है, पूरे देश में थर्ड लार्जेस्ट बैंक है। फर्स्ट लार्जेस्ट बैंक कौन सा है, फर्स्ट लार्जेस्ट बैंक है S B I, second largest bank है P N B and third largest bank है बैंक ऑफ बड़ौदा। ये तो तीनों ही सीरीज में आपको ये याद रखना चाहिए। तो इंडिया थर्ड लार्जेस्ट लेंडिंग जो वो है लेंडर है, उसने क्या किया है कि डिजिटलीकरण, फुल्ली डिजिटलाइज करने की अनाउंसमेंट कर दी है, लॉन्च कर दिया है इन्होंने। क्या क्या करेंगे, फुल्ली जो लेंडिंग ऑपरेशन इनके जो लोन्स वगैरह देते हैं उनको home loan, agriculture loan, M S M E loan या फिर पर्सनल लोन, ऑटो लोन्स, तो ये सारे लोन्स को क्या कर दिया जाएगा अभी फुली डिजिटल कर जाएगा। इसमें अभी से आज के बाद से कोई भी क्या नहीं होगा, पेपर वर्क नहीं होगा, हमेशा क्या होगा, सिर्फ डिजिटल वर्क होगा, ऑनलाइन ही एप्लीकेशन वगैरह फिल कर कर दी जाएंगी इन लोन्स के लिए। तो जो बैंक है setup a new vertical digital lending department at the corporate office. तो इन्होंने क्या कर दिया, एक अलग से डिपार्टमेंट ही बना दिया है डिजिटल लेंडिंग के लिए। तो कॉर्पोरेट ऑफिस है जो इनका, वहाँ पे इन्होंने जो नया वर्टिकल डिजिटल सेटअप किया है तो वो वहाँ पे कॉर्पोरेट ऑफिस में किया है। Which will have substantial overlap with various credit verticals including. तो इन्होंने रिटेल में जो एम एस एम ई है या एग्रीकल्चर सर्विस है, और जो उनके साथ साथ जो आयुर्वेद एनालिटिक्स सेंटर है, रिस्क मैनेजमेंट है, मार्केटिंग है, इन सबसे रिलेटेड जो भी मतलब लोन्स वगैरह चाहिएगा, आपको क्रेडिट चाहिएगा, तो आप उसके क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन डिजिटली उसको क्या कर सकते हैं, उसके लिए लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो बैंक ऑफ बड़ौदा, बड़ौदा के नाम से वडोदरा जो है उसको पहले बड़ौदा के नाम से जानते थे, तो उसके नाम से बैंक ऑफ बड़ौदा का नाम रखा गया है। तो ये गुजरात में है वडोदरा, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। मैनेजिंग डायरेक्टर सीईओ है इसके संजीव चड्डा। तो नेक्स्ट है अपॉइंटमेंट से रिलेटेड। तो अपॉइंटमेंट में क्या है कि जो वोल्का बोजकिर है वो फर्स्ट तुर्किश बन गए। तुर्किश यानी कि टर्की है जो कंपनी, वहाँ से ये आए हैं। तो पहले टर्की के पहले आदमी हैं, पहले हैं जो क्या बने हैं, तो elected president of seventy fifth union UN general assembly. तो इनको यूएन जनरल असेंबली का क्या बनाया गया है, प्रेसिडेंट। तो ये सेवेंटी फिफ्थ प्रेसिडेंट होंगे और इनका नाम क्या है, वोल्का बोजकिर। तो ये कहाँ से हैं, टर्की से हैं, इलेक्टेड प्रेसिडेंट हो गए थे। He is the first Turkish to hold this post और he will hold the post for one year. तो एक साल के लिए चुने गए हैं। इससे पहले कौन थे, तो जानी मोहम्मद, तिजानी मोहम्मद बंदे थे जो कि रिटायर हो रहे हैं सितंबर पंद्रह दो हज़ार बीस को। तो उनका सेशन वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा और इनका सेशन स्टार्ट हो जाएगा पंद्रह सितंबर दो हज़ार बीस से। तो he won unopposed with the support of 178 and UN members state by secret ballot. तो इन्हें एक सौ अठहत्तर वोट मिले हैं। तो क्या है, सीक्रेट बैलेट से वोटिंग होती है, यानी कि एक तरह से जो गुप्त मतदान होता है वहाँ से उससे वोटिंग होती है। तो सेवेंटी फिफ्थ जो सेशन होगा यूएन जनरल काउंसिल का, वो कब से होगा, सेवेंटी फिफ्थ सेशन होगा सितंबर पंद्रह दो हज़ार बीस से लेकर के सितंबर तीस दो हज़ार बीस तक, यानी पंद्रह दिन का ये सेशन चलेगा। लोकेशन होगी इसकी New York United States, organiser है इसका यूएन सेक्रेटरीट। तो जो यूएन जनरल असेंबली के बारे में जान लेते हैं, ये हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में। हेड हमने हेड हमने बताया दिया, अभी कौन चल रहे तिजानी मोहम्मद बंदे हैं और नेक्स्ट होंगे वोल्कन बोजकीर होंगे। ये पंद्रह सितंबर के बाद ये क्या करेंगे, अपनी शपथ वगैरह ग्रहण करेंगे। नेक्स्ट है कुबाटेक कुबाटपेक बोरोनोव क्या अपॉइंट किए गए हैं किर्गिस्तान के प्राइम मिनिस्टर। तो अभी आपने हमने एक दो दिन पहले न्यूज़ देखी थी कि जो किर्गिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो अभी नए नए प्रेसिडेंट जो प्राइम मिनिस्टर वो कौन अपॉइंट किए गए हैं, कुबा कुटा कुबट बेक बोरोनोव हैं, वो पचपन साल की उम्र के हैं, was appointed as Kyrgyzstan prime minister. तो जो इसके प्रेसिडेंट हैं कौन किर्गिस्तान के, सोन सोरोनबई जिन बे सोरोनबई जिनबेकोव। तो ये जो अभी प्रेसिडेंट है वहाँ के, उन्होंने ऑर्डर पे जो साइन कर दिया था इनको भी ताकि इनको अपॉइंट किया जा सके। तो इन्होंने सक्सीड किया, किसको किया है, जो जिन्होंने किसको रिजाइन कर दिया, तो पंद्रह जून को इन्होंने रिजाइन किया था। किसने रिजाइन किया था, जो मुखम्मद कली अभी अभी लग जाइए है। तो ये नाम है, ये देख लेना आप क्या है। तो इन्होंने किस किसको सक्सीड किया है, किसने नए जो कुबाट बेक है, बोरोनोव है, उन्होंने इनको सक्सीड किया है। ये अभी सत्रह जून से प्रेसिडेंट होंगे जो किर्गिस्तान है वहाँ के। किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक और करेंसी है किर्गिस्तानी सोम। तो नेक्स्ट न्यूज़ है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नासा है। नासा ने क्या किया, नासा के साइंटिस्ट ने एक बोस आइंस्टाइन क्वांटम जो फिफ्थ स्टेट ऑफ मैटर है वो स्पेस में सबसे पहले खोज निकाला है, एक तरह से ऑब्जर्व किया वहाँ पे। तो जो रिसर्च पब्लिश की गई है जर्नल नेचर में, तो नेचर एक जर्नल है उसमें पब्लिश की गई है। जो टीम ऑफ साइंटिस्ट है नासा के, नासा यानी National Aeronautics and Space Administration, ये यूएसए की जो स्पेस एजेंसी है, जैसे इंडिया में इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, वैसे जो अमेरिका है वहाँ पे कौन है, नासा है, National Aeronautics and Space Administration. तो इनका जो कोल्ड एटम लैब है, तो कोल्ड एटम लैब यानी कि सी एल, तो कैल ने क्या किया है, have found the first time in space the evidence of fifth state of matter. तो उन्होंने क्या कि एक फिफ्थ स्टेट, फोर्थ स्टेट तो पहले थी, क्या थी, लिक्विड, गैस, सॉलिड और एक था प्लाज्मा, और अभी फिफ्थ स्टेट और निकाल दी है जिसका नाम क्या है, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो ये एक फिफ्थ स्टेट का क्या किया है इन्होंने, ऑब्जर्व किया कि स्पेस में ये हो सकता है और इन्होंने इसको ऑब्जर्व किया है। तो इसमें क्या है कि जो essential the special state of matter occurs when the atom of some elements are cooled at absolute zero. तो एब्सोल्यूट जीरो पे जब किसी जो स्टेट है, एटम है, उसको कूल किया जाता है तो उस पर क्या होती है, ये स्टेट फॉर्म होती है। तो एब्सोल्यूट जीरो क्या होता है कि जीरो केल्विन होता है और माइनस, या इसको सेल्सियस में कहें तो minus two seventy three point fifteen degree Celsius होता है। तो it is the to be noted that Einstein existence of जो बोस आइंस्टाइन जो कंडेंसेट है was first predicted by great Einstein Albert Einstein. तो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने सबसे पहले क्या किया था, इसको एक तरह से खोजा था। और इंडियन मैथमेटिशियन भी थे इनके साथ, तो सत्येंद्र नाथ बोस ऑलमोस्ट सौ year ago in early nineteen twenty. तो इन्होंने नाइनटीन ट्वेंटी में ही क्या किया था कि जो प्रेडिक्ट किया था कि भी ऐसा कोई पार्टिकल हो सकता है। तो इन किसने किसने प्रेडिक्ट किया था, तो ये साइंटिस्ट थे अल्बर्ट आइंस्टाइन, उनके साथ कौन काम कर रहे थे, इंडियन मैथमेटिक्स के सत्येंद्र नाथ बोस। तो उन दोनों को ने इकट्ठे ही इसको प्रेडिक्ट किया था, इसलिए उसका नाम क्या रखा जाता है, बोस आइंस्टाइन जो कंडेंसेट है, ये उस पार्टिकल का नाम या उस तरह स्टेट का नाम रखा जाता है। तो नासा के बारे में जान लेते हैं। नासा का हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट्स, और एडमिनिस्ट्रेटर है यानी कि एक तरह से इनके जो हेड हैं वो है जिम ब्राइडेनस्टीन। तो नेक्स्ट है ओबिचुरी से रिलेटेड न्यूज। जो फॉर्मर लोकसभा के एमपी थे और बैंकर भी रह चुके हैं माधवराव पाटिल, उनका देहांत हो गया अस्सी साल की उम्र में। तो चौदह जून को इनका देहांत हुआ था। तो ये लोकसभा के मेंबर थे एंड फाउंडर थे किसके, जनलक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक के। उनका देहांत हो गया है क्योंकि उनको कुछ बीमारी हो गई थी, short illness at the age of eighty साल, एटी साल की उम्र में इसका देहांत हो गया नासिक में, महाराष्ट्र में। और ये इन इक्कीस जून, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ चालीस को नासिक में ही पैदा हुए थे। तो माधवराव के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये वाज एग्रीकल्चरिस्ट थे। एग्रीकल्चरिस्ट यानी कि जो एक तरह से खेतीबाड़ी से जुड़े हुए इंसान थे, मैनेजमेंट कंसल्टेंट भी थे और इंडस्ट्रियलिस्ट थे और एक बैंकर भी थे। तो he became a member of Congress in 1964 में ये मेंबर बन चुके थे। He was elected as a member of the twelfth Lok Sabha from the Nashik constituency as a candidate of Congress. तो 1998 में क्या आए थे ये, बारहवीं लोकसभा में ये कांग्रेस के एक तरह से कैंडिडेट बन करके जो चुन करके नासिक कंस्टिट्यूएंसी से आए थे। He was a supporter of Sharad Pawar, Sharad Pawar के सपोर्टर थे and joined his Nationalist Congress Party 1999। तो 1998 में ये बारहवीं लोकसभा में चुनकर आए थे कांग्रेस की तरफ से। और 1999 में जो नेशनल नेशनलिस्टिक जो कांग्रेस पार्टी है शरद पवार की, तो उसको इन्होंने ज्वाइन कर दिया था, पहले सपोर्ट भी करते थे उनको। नेक्स्ट न्यूज़ है बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड। तो डेब्यू नॉवल है मेघा मजूमदार का नया नॉवल आया है, पहला नॉवल है, सबसे पहला नॉवल है इनका। तो उसका नाम क्या है, जो द बर्निंग नाम है उसका। तो पंद्रह जून को इन्होंने ये क्या किया था, लॉन्च किया था। जो पेंगुइन हेमिस हैमिल्टन है उन्होंने क्या किया, इसको रिलीज किया, यानी ये क्या है जो पब्लिशिंग हाउस है पेंगुइन हेमिस हैमिल्टन, तो उन्होंने इसको लॉन्च किया है। तो burning the burning the burning क्या है, इसका नॉवल का नाम है, मेघा मजुमदार का है। तो बत्तीस ईयर ओल्ड न्यूयॉर्क की राइटर है, वो was born and raised in Kolkata. तो ये कोलकाता से जन्मी है और लेकिन अभी क्या कहाँ रहती है, न्यूयॉर्क में रहती हैं। तो ये बत्तीस साल की है मेघा मजुमदार। तो इनका नॉवल आई काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो बर्निंग के बारे में जान लेते हैं। तो बुक इसके बारे में, the book is about lives of three character. तो तीन करेक्टर पे ये बुक मेनली जो कंसंट्रेट करती है, जो तीन करेक्टर कौन से कौन से हैं, टॉमी ऑरेंज हो गया, या गयासी हो गया और झुम्पा लाहिरी हो गया। Who wanted to rise in the to the middle of class to political power to gain fame in the film industry and how their life change in Indian society. तो इनका मतलब मेन क्या था कि स्टोरी कहाँ घूमते कि भी तीन करेक्टर हैं, वो उनका सपना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में जाएँ और वहाँ पे फेम हासिल करें। तो इस तरह से क्या है कि इस और उस उससे क्या होगा कि इंडियन सोसाइटी में क्या कुछ चेंज आते हैं, तो उसके बारे में एक, एक तरह से एक स्टोरी है जो द बर्निंग है, एक स्टोरी है जिसको लिखा है मेघा मजुमदार ने। तो book was published on second June, तो सेकेंड जून को इन्होंने पब्लिश किया था by Knopf Knopf Doubleday publishing group. तो इन्होंने क्या किया है, पब्लिश किया है। तो नेक्स्ट न्यूज़ स्टेट न्यूज़, अभी तेलंगाना के बारे में जाना, तेलंगाना गवर्नमेंट है उन्होंने इश्यू कर दिया है ordinance to defer payment of employees. तो पे, जो पेंशनर्स हैं या एम्प्लॉय हैं वहाँ के, उनको क्या है कि उनको कम सैलरी मिलेगी अब की बार। तो सैलरी काटने का इन्होंने क्या कर दिया है, जो ऑर्डिनेंस है वो पास कर दिया है। तो ऑनगोइंग जो अभी कोरोना वायरस के, के खिलाफ जो फाइट चल रही है, लड़ाई चल रही है कोविड नाइन्टीन के खिलाफ, तो जो स्टेट है गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना की, उन्होंने प्रोमलगेट कर दिया है Telangana disaster and public health emergency ordinance दो ट्वेंटी ट्वेंटी उन्होंने पास किया है। एक तरह से स्पेशल प्रोविजन एक्ट है ये। तो उसको उसमें क्या होगा कि जो सैलरीज हैं और पेंशन है, ये जो एम्प्लॉयर हैं, पेंशनर है, इंस्टीट्यूशन है, एनी पर्सन रेडी कॉन्ट्रैक्ट और outsourcing employment in the state.
तो मतलब एक तरह से जो, जो वहाँ की सरकार है, जो सरकारी कर्मचारी है वहाँ के सरकार से पेंशन लेते हैं, उनकी क्या कर दी जाएगी, सैलरी उन, उनकी डिफर वो कर दी जाएगी, डिफर कर दी जाएगी, एक तरह से कम कर दी जाएगी। तो उनकी को, को काटने की जो पेंशन है उसमें से बढ़ावा दिया है कि भी उनको अपना क्या कर देंगे, अभी उनमें स्थगित कर दी जाएगी, स्थगित कर दी जाएगी, काटी नहीं जाएगी, स्थगित कर दी जाएगी, मतलब अभी नहीं दी जाएगी, क्योंकि अभी उसके पास क्या चल रहा है, अभी काफ़ी उनके खर्चा आ चुका है उनके ऊपर, सरकार के ऊपर कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए, तो उनको पेमेंट क्या दी जाएगी, बाद में दी जाएगी। Ordinance enables the government to defer payment of government employees to the extent not exceeding half the total monthly payment. तो इस अध्यादेश के अनुसार सरकार को क्या है कि जो सरकारी कर्मचारी हैं उनके भुगतान को उस समय की उसी सीमा के तक स्थगित करने में सक्षम बनाता है जो कुल मासिक भुगते भुगतान आधे से अधिक नहीं है। तो मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एंड जो टोटल पेमेंट है मंथली उसके फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा आप उसको नहीं कर सकते, डिफर नहीं कर सकते। While all India service officer salaries have been cut by sixty percent. तो उनकी जो ऑल इंडिया जो सैलरीज हैं, ऑल इंडिया सर्विस ऑफिसर्स हैं, उनकी सैलरी किसके कितनी कट दी गई है, साठ साठ परसेंट तक कट दी गई है, और जो नॉर्मल मेंबर है उनकी फिफ्टी परसेंट तक कट दी गई है। तो जो तेलंगाना है उसकी हेडक्वार्टर है, जो कैपिटल है हैदराबाद, चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, और जो स्टेट फ्लावर है वो है सेना और इकोलेटा, और स्टेट फ्रूट है मैंगो। तो नेक्स्ट जो है कर्नाटका से रिलेटेड, कर्नाटका ने ऑब्जर्व किया मास्क डे 18 जून 2020 को। तो इन्होंने क्या किया है, 18 जून 2020 को मास्क डे के क्या किया था, ऑब्जर्व किया था। तो कर्नाटका के जो चीफ मिनिस्टर हैं कौन है, बी एस येदियुरप्पा है। उन्होंने अनाउंस किया कि जो कर्नाटका है वो 18 जून 2020 को मास्क डे मनाएगा to create awareness to general public. तो जो वेयरिंग है मास्क की, पहनने की जो इम्पोर्टेंस है मास्क की, उसको बताने के लिए, लोगों तक पहुँच जागरूक करने के लिए लोगों को, तो इन्होंने क्या है मास्क डे जो 18 जून को 2020 को मनाया था। तो यूजिंग जो importance of wearing a sanitizer, जो सैनिटाइजर को मास्क को पहनने का है या सैनिटाइजर यूज करने का है या अपने हाथ धोना है या कैसे सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है कोविड नाइन्टीन के खिलाफ, तो इन सब के खिलाफ क्या है अवेयरनेस फैलाने के लिए ये डे ये डे मनाया गया था। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजू भाई रुदा भाई और चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा। तो ला, लास्ट न्यूज़ आज की, agriculture department of Jammu and Kashmir change its name to agriculture production and farmers welfare department. तो पहले क्या नाम था जम्मू एंड कश्मीर का, जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट था उसका एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट नाम था, अभी उसका क्या कर दिया गया है, नाम कर दिया गया है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट था पहले उसका नाम, तो उस agriculture production and farmers welfare department अभी उसका नाम रख दिया गया है। तो जो अभी नए रूल्स होंगे तो उन्होंने नए रूल्स को भी क्या कर दिया है, अलग अलग से अलग अलग पोस्ट के लिए नए रूल्स भी उन्होंने बता दिए हैं, बना दिए हैं एक तरह से। Jammu and Kashmir general administration department है, उसको क्या है कि हेड है लेफ्टिनेंट गवर्नर कहाँ के हैं, कौन है वहाँ के, जी एस जी सी मुर्मू है, और चीफ सेक्रेटरी जम्मू एंड कश्मीर के बी वी आर सुब्रमण्यम. तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में इतना ही, कल मिलेंगे हम जो 20 जून के current affairs है उसके साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए CAREER POINT को, और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि दूसरे बच्चों तक भी जो आज के current affairs है वो पहुंच सके। Thank you, thank you very much.